छेड़धानी से तंग आकर तीस शात्राओं ने छोड़ दिया स्कूल गैंगरे पीड़ता के वरेली में हत्या बदाईयों में कारवाईन होने से आध दुश्कर्म पीड़ता ने खुद खुशी की मैं कितनी घटना है बताऊं कोई आज के समय पे कलबना नहीं कर सकता एक बेटी और बेहन के साथ क्या हुआ जो लोग पकड़े गए हैं वो तीनों के थीनों भार्टी जंता पार्टी के आईटी सेल के मेंबर हैं वो जब वो न्याय मांगने गया तो उसके कपड़े उतार दिये गए महा के अधिकारियों ने कपड़े उतरवाए ये zero tolerance है सरकार का zero tolerance law and order पर फिर भहलाओं के उपर सबसे ज़्यादे अपराद क्यों सबसे ज़्यादे घटना है उनके उपर क्यों देश में सबसे उपर उत्तर प्रदेश क्यों योगि आप कहते हैं कि महिलाओं बेहन बेटियों के साथ उनके राज में छेड़खानी रेब नहीं होता दुश्कर्मी अगले चोराए पर मार गराए जाते है B.H.U. में एक बेहन के साथ क्या हुआ कोई आज के समय पर कल्बना नहीं कर सकता एक बेटी और बेहन के साथ क्या हुआ जो लोग पकड़े गए हैं वो तीनों के तीनों भार्टी जन्ता पार्टी के आईटी सेल के मेंबर हैं वो और अद्देश मोदे कोई आसानी से मुखन जी के साथ फोटो नहीं केज़वा सकता तीनों की फोटो हमारे नेतर सदन के साथ है परसासन सरकार को पता था लेकिन क्या किया सरकार ने और मुझे याद है जब खानपूर में एक माँ बेटी के ऊपर बुल्डूजर चलाए गया था और आग लकर के माँ बेटी जिन्दा जल गय थे पिता और उसका भाई देख पिता था बचा नहीं पाया जब वो न्याए मांगने गया तो उसके कपड़े उतार दिये गए माँ के अधिकारियों ने कपड़े उतरवाए ये जिरो टॉल्लेंस है सरकार का और उससे में डिप्टी सेम क्या कहते हैं उन्होंने जो ऑनलाइन बात की उससे शिवहम ये घटना बहुत ही दुखी करने वाली है बहुत ही जादा दुख है हमें पूरी तरह से तुम्हारे साथ हैं जबसे हमने सुना है कारवाई कर रहे हैं जो आरोपी हैं उन्पर एफाय दर्ज हो गई 302 की हैं हम कड़ी से कड़ी कारवाई करेंगे किसी को नहीं बखशेंगे तुम हमारे परिवार के सद़ से हो हम तुम्हारे साथ है, पूरी सरकार तुम्हारे साथ है, जो तुम्हारी मांगे हैं, उन पर गंभीरता पूर्वक खाम करेंगे, अद्धेक्ज मोदे जो मांगे, उस परिवार ने मांग की थी, क्या सरकार ने पूरी कर दी? क्या आरोपियों पे सक्चे सक्क कारवाई होगी क्या? क्या आरोपों आरोपियों पे सक्च कारवाई होई है क्या? जो जीरो टॉलेंस की बात कर रहे हैं, उनके समय पर जीरो लॉइन ओड़ा है, जीरो लॉइन ओड़ा है, जीरो लॉइन ओड़ा है, और एक घटना नहीं, घटनाएं कितनी गिनाई जा सकती है छेड़धानी से तंग आकर तीस छात्रों ने छोड़ दिया स्कूल गैंगरे पीड़ता के वरेली में हत्या बदाईयों में कारवाईन होने से आथ दुश्कर्म पीड़ता ने खुद खुशी की मैं कितनी घटनाएं बताऊं खेद गई के सोरी के हाथ बांद कर किया दुश्कर्म स्कूल में नावालें से किया गैंग रेप नौकी की तलाश में प्रताबगड पहुची युवती के साथ गैंग रेप पिंस्पल के असलील हरकते सामने आई तो स्कूल से कटवाली अनाम दुश्कर्म पिर्टा ने दी जान तीसे दिन शब साथ लेकर ठाना घेड़ने गई सामुइक दुश्कर्म पिर्ट महला की हत्या रुफ्ती को अवाकर दुश्कर्म किया छात्रों को चात्रा को बंदग बनाये तमंचे से बल पर रेप महला काउस्टिवल से दरुगों ने किया दुश्कर्म कितनी घटा है मैं बताऊं आपको नजाने कितनी घटा हैं और यह सरकार कह रही कि जीरो टॉलरेंस है यह सरकार न्यूस कंट्रोल कर रही है यह सरकान न्यूस कंट्रोल करती है आप राद कंट्रोल नहीं कर रही है